हाई गाईज, वेलकम डू माई यूट्यूब चैनल, हम लोग इस वीडियो में एक और प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं, we are going to build an email spam classifier, email spam classifier बोल सकते हो या फिर SMS spam classifier बोल सकते हो, आज की रेट में आपको पता होगा कि अगर आप कभी भी कोई email client यूज़ कर रहे हो या फिर आ Google जैसी companies उस तरह के promotional emails को पहले से spam folder में डाल पाती है, उनको कैसे पता चलता है कि किसी email का content spam है या spam नहीं है, ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग end-to-end एक website बनाएंगे, मतलब एक website जहां पे अगर user एक spam message type करेगा, तो इसको spam दिखाई देगा, और अगर spam नहीं होगा, तो उसको not spam दिखाई देगा, in fact I'll show you a demo, मैंने already project मना लिया है, I'll show you the demo, this is the demo, अगर आप यहां पर, let's say type करते हो, जैसे मैंने कुछ messages यहां पे ले रखे हैं, जैसे कि एक है this, I am free today, let's go out for a movie, ठीक है, अब clearly यह message, एक normal message is spam नहीं है, जैसे आप credit पे click करोगे, यह बोल रहा ह not spam, अगर आप यहां पे जाओ, let's say, यह एक message है, जो कि clearly दिख रहा है कि spam message है, अगर आप credit पे click करो, तो यह spam बता रहा है, ठीक है, तो this is the project that we are going to build, और इस project को बनाने के process में, हम लोग सबसे पहले तो इस data set के उपर काम करेंगे, UCI machine learning का यह data set है, और यहां पे बहुत सारे spam messages है, not spam messages है, हम इस data के उपर सबसे पहले यह पूरा notebook बनाएंगे, हम लोग data cleaning करेंगे, हम लोग EDA perform करेंगे, हम लोग feature engineering करेंगे, हम लोग model building करेंगे, model evaluation करेंगे, और उसके बाद हम लोग अलग techniques use करेंगे, like ensemble learning and all, और eventually जब हमारा model ready हो जाएगा, उसको हम लोग एक website में convert करेंगे, जिसका code मैंने यहां कर रखा है, और उसके बाद हम इसको hero को पे deploy करेंगे, as you can see, यह जो URL है, यह एक global URL है, अगर मैं आपके साथ अभी share करूँगा, तो आप भी इस website को देख सकते हो, use कर सकते हो, ठीक है, तो यह सारा काम हम लोग इस एक single video में करेंगे, and I really feel कि आप काफी कुछ सीखने वाले वे इस video में, क्योंकि हम लोग बहुत सारी चीजे करने वाले हैं, इस project को बनाने के process में, so I hope you are excited because I am, let's start the project.